बदलना कौन चाहता है, मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइज। तो pickacard reading आज होने वाली है और आज देखेंगे कि आपसे दूर होकर आपके पर्सन आखिर कैसा महसूस कर रहे हैं, क्या उनके अंदर कुछ बदलाव हुए हैं, क्या ये व्यक्ति खुश है या फिर ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं। इन तमाम सवालों का जवाब आज आपको इस अपडेटेड रीडिंग में मिलने वाला है। तो पाइल रखे हुए हैं दो और दोनों ही पाइल में है आपके पर्सन के नाम का पहला अक्षर जिसे आपको चुनना है। और चुनने से पहले आप सभी से मैं हमेशा एक ही बात कहती हूँ कि प्लीज़ भरोसा रखिए, अपनी किस्मत पर भरोसा रखिए, अपने कर्मा पर भरोसा रखिए, अपने आने वाले अच्छे समय का इंतज़ार कीजिए गाइज, ठीक है। और देखते हैं कि इस व्यक्ति की हालत कैसी है अभी आपके बिना। तो पाइल नंबर वन में क्या है? पाइल नंबर वन में है C L R T M B U E H J O W और जेड। मैं रिपीट कर देती हूँ, C L R T M B U E H J O W और जेड, पाइल नंबर वन। टू में है D A G P N Q S V F I K X और Y, D A G P N Q S V F I K X और वाई, पाइल नंबर टू। तो कर लीजिए अपने पाइल को सेलेक्ट, कर लीजिए दुआएं, प्रेयर्स और मैनिफेस्टेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी रीडिंग पाइल नंबर वन से। C L R T M B U E H J O W और जेड जिन्होंने भी चुना है, आपसे दूर होकर इस व्यक्ति की निजी जिंदगी में क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं, तमाम बातों की जानकारी मुझे आपको देनी है। तो चलिए यूनिवर्स की तरफ से ही शुरुआत करते हैं। वाह, पहला ही कार्ड सक्सेस का आया है, नंबर सिक्स की एनर्जी, नंबर थ्री की एनर्जी, एक्सपीरियंसिंग का कार्ड आ गया है। और ये दोनों ही कार्ड्स कुछ ऐसी चीज़ें बता रही है आपके पर्सन के बारे में। उससे पहले मैं आपको बता दूं, नंबर तीन और छः जिसका ताल्लुक या तो महीने से या तारीख से भी हो सकता है। तो एक्सपीरियंसिंग का मतलब कि ये व्यक्ति अभी, अ, इस वक्त जब आपसे दूर बैठा हुआ है, ये व्यक्ति बहुत सारी चीज़ों का बदलाव अपने अंदर महसूस कर रहे हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि कई सवाल आते हैं कि क्या आप सिर्फ लड़कियों के लिए रीडिंग करते हो, तो मैंने कब कह दिया भाई कि मैं सिर्फ लड़कियों के लिए रीडिंग करती हूँ।
मैं खुद एक लड़की होने की वजह से, एक महिला होने की वजह से मेरे आ, मुझे जो आसानी वाले वर्ड्स यूज़ होते हैं तो मैं वैसा ही फील करती हूँ और वैसा ही कहती हूँ। TAROT READING कभी जेंडर के लिए नहीं होता है, हर जेंडर के लिए TAROT READING होती है, ठीक है। तो ये क्लैरिफिकेशन था। तो बहरहाल अभी आपके पर्सन के बारे में कुछ ऐसा दिख रहा है कि ये व्यक्ति अपने अंदर बहुत सारे बदलाव भी महसूस कर रहे हैं, शायद फिजिकल चेंजेस है, मेंटल चेंजेस है, हेल्थ में कुछ चेंजेस है, है ना। अनुभव का कार्ड ही यही बताता है कि आपसे दूर रहना इस व्यक्ति ने अनुभव कर लिया है। और इस अनुभव के अंदर में क्या है, इस अनुभव के अंदर में मैं देख रही हूँ कि ऐसे लग रहा है, है ना, कि इस रिलेशनशिप में जो है जिसमें हम, हम हारे हैं, इसे ऐसा फील होता है कि जिस रिश्ते को हम हारे हैं, शायद ये भी एक जो है ज़िंदगी का एक लेसन था, ज़िंदगी का एक हिस्सा था या ज़िंदगी का एक पार्ट था, पर जिसे ये व्यक्ति अनसक्सेस से सक्सेस में बदलना चाहता है, ठीक है। इस व्यक्ति के दिल की इच्छा है कि दूरी जो बन गई है उसे ख़त्म करना है, रिश्ता जो टूट गया है उसे सफल बनाना है, है ना, क्योंकि अनुभव इसे हो चुका है। आपसे दूर होने का अनुभव, आपसे रिश्ता टूटने का अनुभव, रिश्ता टूटकर गिरने का अनुभव, हर चीज़ का अनुभव इस व्यक्ति ने बटोर लिया है। तो कहीं ना कहीं ये ज़िंदगी का एक लेसन है या ज़िंदगी का एक पार्ट है जो मैं सीख चुका हूँ और किसी भी, किसी भी तरीके से इस रिलेशनशिप को जो है मुझे बरकरार रखना है, बनाना है, क्योंकि हारा हुआ जो एक इंसान यहाँ पर नजर आता है वो इस हार से खुश नहीं नजर आता, है ना। तो एक्सपीरियंसिंग और सक्सेस ये दोनों ही जो है एक दूसरे से जुड़ी हुई एनर्जी है। अभी अनुभव कर रहे हैं आपके पर्सन आपसे दूर होकर, और दूसरी तरफ जो है आने वाला जो फ्यूचर है, आप दोनों का भविष्य है, उस भविष्य को लेकर ये व्यक्ति बहुत पॉजिटिव है। और साथ ही साथ ईश्वर भी जो है इस रिलेशनशिप के बारे में कह रहे हैं कि अभी जितना जो है दर्द है, आप दोनों का जुदाई है, आप दोनों के बीच का गम है, आप दोनों के बीच में जो भी जो है अनुभव अभी आप लोग बटोर रहे हो, इसके बाद इस रिलेशनशिप का एक फैक्ट है, एक सच है और वो है सक्सेस, ठीक है। तो यूनिवर्स ने आप दोनों के रिलेशनशिप में हो रही चीज़ों को भी बता दिया कि अनुभव का समय है और सीखना है, गिरना है, उठना है, संभलना है, की गई गलतियों को जो है सुधारना है, अपने आप को बदलना है और उसके बाद ही जो है ये सक्सेस जो रिलेशनशिप में मिलेगी उस सक्सेस को जो है आपके पर्सन हासिल करेंगे और आप भी हासिल करोगे, ठीक है। तो ये यूनिवर्स की तरफ से आया हुआ भविष्यवाणी है। चलिए अब TAROT से देख लेते हैं क्या क्या है। <clears throat> आपसे दूर होकर ये व्यक्ति, जैसे कि एक्सपीरियंसिंग का जो क्लैरिफिकेशन है ना वो TAROT से मिलेगा कि अनुभव कर रहा है तो क्या अनुभव कर रहा है या कर रही है। Ace of Pentacles, कीमत समझने को या कीमत पता चलने को, किसी भी चीज़ को जिसे हम बिल्कुल भी <clears throat> कीमत नहीं दे रहे होते, जिसकी वैल्यू नहीं समझ रहे होते ना, वही कीमत समझने की एनर्जी होती है एस ऑफ पेंटिकल्स। वाव, कीमत देखो, इससे बड़ा कीमती तोहफा या इससे बड़ा उपहार क्या हो सकता है जो इंसान आज अनुभव कर रहा है। मैंने आपसे कहा था ना कि ये अनुभव किस चीज़ का कर रहा है, उसका जो है क्लैरिटी, उसकी सच्चाई हमें जब TAROT READING करेंगे तब पता चलेगा। तो देख लीजिए, two of cups, divine counterpart, divine soulmate वाली एनर्जी आई है, टेन ऑफ पेंटिकल्स आया है, टावर, टावर का भी अनुभव कर रहा है। वाओ, बॉटम में नाइन ऑफ सोर्ड्स की, अ, एनर्जी निकल कर आई है। आपसे दूर होकर ये व्यक्ति तो आपके असीमित प्यार को, अनलिमिटेड लव को ये व्यक्ति महसूस कर रहे हैं आपसे दूर होकर। Two of cups, six of earth, hierophant, क्या बात है। ये तो टोटल मुझे लग रहा है कि टोटल ये, आ, जो है कार्मिक कनेक्ट, कर्मा प्लस सोलमेट वाली एनर्जी है कि सोलमेट में भी कर्मा चल रहा है यहाँ पर। Queen of air, five of earth and we have the king of fire. तो चलिए नंबर सिक्स और नंबर थ्री के साथ साथ कुछ साइन और एलिमेंट है जो यहाँ पर निकल कर आए हैं। टॉरस के लिए आज खास हो सकता है रीडिंग क्योंकि हायरोफेंट यहाँ पर आया है। इसके अलावा पेंटिकल्स, वैल्यू, इज्जत सम्मान बढ़ाने की energy, earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि। प्यार और भावनाओं से, अ, मिला हुआ एक राशि होता है, अ, जो होता है water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। इसके अलावा हमारे पास फायर साइन जिसमें जुनून, आग, टेम्पटेशन, डिजायर होता है, लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। और एक ऐसा रिश्ता जहाँ पर गुस्सा है, नाराजगी है, थोड़ा सा घमंड है, जिसे हम कहते हैं air sign, Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। कहने का मतलब है कि टॉरस के अलावा सभी साइन और एलिमेंट, टॉरस के साथ सभी साइन और एलिमेंट आज के रीडिंग में मौजूद है। तो आपसे दूर होकर ये व्यक्ति कैसा महसूस कर रहा है, तो मैंने सिर्फ आपसे ये कहा था कि बहुत सारा जो, अ, सेपरेशन का जो अभी समय है ना, इस समय में ये व्यक्ति बहुत सारी चीज़ों को महसूस कर रहा है, तो उन चीज़ों में अनुभव कर रहा है। तो उन अनुभव बटोरने का जो प्रोसेस है इसमें क्या-क्या है, तो सबसे पहले मैंने आपको बता ही दिया कि टू ऑफ कप्स यानी कि आपके लिए असीमित या आपके लिए ऐसा प्यार महसूस कर रहा है ये व्यक्ति जो शायद इसने कभी आपके साथ होते हुए भी महसूस नहीं किया हो, किया होगा। इस व्यक्ति को आपके प्यार का हर एक लम्हा, आपका, आपके प्यार, आपके द्वारा दिया गया सुकून, आपके दिया, दिया द्वारा जो है दिया गया वो साहस, सपोर्ट, केयर, हेल्प जो भी हम कहते हैं, जो एक रिलेशनशिप में कोई करता है, है ना, वो सारी चीज़ें अनलिमिटेड होकर इसके मन के अंदर बह रही है। इस व्यक्ति को ऐसा महसूस हो रहा है कि मैंने काश इस चीज़ की कदर पहले ही कर ली होती, काश मुझे ये प्यार पहले ही महसूस हो गया होता। आज अलग होकर जो है मुझे उसके प्यार का एहसास हो रहा है कि कितना हम दोनों का प्यार कितना ज़्यादा एक दूसरे के लिए था। हम दोनों एक दूसरे के अंदर बसते हैं, हम दोनों एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते। हम दोनों के प्यार में कभी भी जो है, अ, खोट नहीं है। हम दोनों का प्यार पवित्र है, जैसे ईश्वर का, ईश्वर का जो है प्यार हम लोगों के लिए पवित्र होता है, है ना, वैसे ही इस व्यक्ति को आपके प्यार में पवित्रता नजर आती है और साथ ही साथ ये व्यक्ति उस प्यार में जो है बह जाना चाहता है। गाइज, इस व्यक्ति को शायद ऐसा, ऐसे प्यार का अनुभव आज से पहले कभी किसी के साथ हुआ नहीं, जो प्यार ये व्यक्ति आपके साथ महसूस कर रहे हैं आपसे दूर होकर। दूसरी जो एनर्जी आई थी वो है एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी। शुरुआत में ही मैंने कह दिया कि काश ये वैल्यू, काश ये आपका अपनापन, आपका साथ, आप क्यों इसे इतना प्यार कर रहे हो, या क्यों आप इस व्यक्ति से लड़ रहे हो, झगड़ रहे हो, या क्यों आप अपने हक, हक के लिए इस व्यक्ति से, कमिटमेंट के लिए इस व्यक्ति से जो है आप बार-बार कह रहे हो। काश इन चीज़ों का अर्थ इस व्यक्ति को पहले ही पता चल गया होता तो आज इस व्यक्ति को, अ, कराहने की, चीखने की, रोने की, है ना, दर्द में डूबने की जो है इस व्यक्ति को आज ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि नाइन ऑफ सोर्ड्स मेरी आंखों के सामने बार-बार आ रहा है, जो बॉटम में आया है, मास्टर कार्ड है, जो कहता है कि प्यार से ज़्यादा अफसोस है। और अफसोस किस चीज़ का है? अफसोस है उस सच्चे प्यार को, है ना, हमेशा के लिए अपनी लाइफ से जो इसने अलविदा कहा है उस बात का अफसोस है, है ना। आपका कभी भी सम्मान ना करना, एस ऑफ पेंटिकल्स हमेशा सम्मान की एनर्जी होती है, है ना, क्योंकि पैसा जिसके पास होता है रुतबा उसी का होता है, है ना। तो आपकी तुलना अगर ये व्यक्ति उसी वेल्थ, यानी कि मेरे जीवन का सबसे धन, बड़ा धन जो है वही व्यक्ति है जिसके प्यार को मैं, अ, ठुकरा चुका हूँ और जिसके साथ मैं अनगिनत जो है गलतियां कर चुका हूँ, तो इसके पास अब, अ, चारा भी नहीं है। ये व्यक्ति इस तरीके से अपने अंदर मायूस सा हो चुका है कि इसे नहीं करना जो था वो ये व्यक्ति करके आया है, है ना। जो गलतियां इसे नहीं करनी थी वो, वो गलतियां इसने की है। प्यार को समझना, प्यार को, अ, जो है हमेशा संभालना, प्यार की ज़रूरत को महसूस करना, है ना, ये व्यक्ति वो कर नहीं पाया है। और आज जो है गम के सागर में आपका ये व्यक्ति डूबा हुआ नाइन ऑफ सोर्ड्स इसमें दिख रहा है, जहाँ पर पास्ट में बहुत ही ज़्यादा गलतियां हुई है और प्रेजेंट में उन गलतियों को सुधारने का जो है समझ इस व्यक्ति के समझ से परे है। अब बात करते हैं हम फाइव ऑफ अर्थ के बारे में, और फाइव ऑफ अर्थ का मतलब वही होता है कि क्यों आज नौबत यहाँ तक आ गई है कि अपने प्यार को हासिल करने करने के लिए, अपने प्यार के करीब जाने के लिए एक व्यक्ति वो साहस नहीं बटोर पा रहा। फाइव ऑफ अर्थ का मतलब ही होता है कि चेहरा दिखाने की हालत में नहीं है आपके पर्सन, आपसे आपका साथ मांगने की स्थिति में नहीं है आपके पर्सन, आगे बढ़कर आपको पुकार तक नहीं पा रहे हैं ये व्यक्ति, जबकि इसे आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत इस वक्त है। क्यों? क्योंकि इसके पास अब वो सहारा नहीं रहा, क्योंकि इसके पास अब वो कोई एक ऐसा इंसान नहीं रहा जिस पर ये भरोसा कर पाए या जिससे ये वो प्यार दे पाए जो प्यार ये व्यक्ति आपके लिए महसूस कर रहा है। तो टोटली आउट ऑफ, कहते हैं ना कि आउट ऑफ लाइफ चला गया है ये व्यक्ति, ज़िंदगी से बाहर इस व्यक्ति का जो है जीवन मुझे नजर आता है, जहाँ पर इमोशंस या फिर किसी का प्यार पाना जो है इसके हद से बाहर हो चुका है, इसके लिमिट से बाहर आपका प्यार अब इसके इसको ऐसा महसूस होता है कि प्यार है पर इतनी दूर चला गया है कि उस प्यार को महसूस करना या उस प्यार की तरफ बढ़ना भी जो है मेरे वश की बात नहीं है, मेरे हाथ से निकल गया है वो समय। तो टोटली इमोशन से जो है कटा हुआ या आपसे कट गया है या आपसे दूर होता चला जा रहा हूँ, इस तरीके की जो है एनर्जी या इस तरीके का जो है इमोशंस ये व्यक्ति कैरी कर रहा है, फील कर रहा है। बात करते हैं आपके बारे में जो आया है आज क्वीन ऑफ एयर की एनर्जी और कोई किंग ऑफ फायर यहाँ पर है, क्वीन ऑफ एयर यहाँ पर है। ये व्यक्ति आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है अपने मन के अंदर ऐसा ऐसा फील रखता है जैसे कि आप के लिए बहुत ज़्यादा टेम्पटेड है, बहुत ज़्यादा जुनून है आपके लिए। आपको देखना इनकी ख्वाहिश है, आपको छूना इनकी ख्वाहिश है। आप वो हो जो जो इसके मन में हमेशा दिए की तरह जल रहे हो, पर जब ये व्यक्ति आपको देखता है तो क्या नज़र आता है इस व्यक्ति को कि कहीं ये प्यार कम नहीं पड़ गया, कहीं ये व्यक्ति प्यार छोड़कर या मुझे भूलकर क्या ये व्यक्ति अब बदल रहा है या बदला बदल चुका है, क्या इस व्यक्ति के अंदर मेरे लिए अभी भी नाराज़गी है, क्या ये व्यक्ति अभी भी मुझसे नफरत करता है। जहाँ पर एक तरफ एक इंसान आपकी तरफ जो है बढ़ रहा है, आपको देखकर पिघल रहा है, वहीं पर जब आपको देखता है तो उसका उसका ये जो है जुनून कहीं ना कहीं जो है ख़त्म सा हो जाता है, क्योंकि आपके अंदर इसे पैशन नहीं नज़र आता, आपके अंदर इसे प्यार नहीं नज़र आता, आपके अंदर इसे अपने लिए ढेर सारी नफरत नज़र आती है, गुस्सा नज़र आता है, चेंज होता हुआ एटीट्यूड, चेंज होता हुआ एक व्यक्ति इस व्यक्ति को नज़र आता है कि अब ये शायद मुझे मुड़कर भी ना देखे, शायद अब ये मेरे, क्योंकि गंवा गंवा गया है, दूर हो गया है, उसके बाद प्यार का एहसास इसे हो रहा है, है ना। और इसे डर है कि कहीं अब आप इसके प्यार को एक्सेप्ट ना करो या आप इस व्यक्ति को आप फिर से पहले की तरह ही सोचो। तो ये आपको लेकर ये एक उनके मन में एक जो है डरा, डर की भावना या एक खौफ आपको लेकर जो है पैदा होती हुई नजर आई है। सिक्स ऑफ अर्थ का कार्ड आया है जो आसान से शब्दों में अगर मैं कहूँ तो जैसी करनी वैसी भरनी वाली ही एनर्जी होती है सिक्स ऑफ अर्थ, है ना, कि जब करने का समय होता है, जब इन्वेस्टमेंट देने का समय होता है, है ना, जब संभालने का समय होता है, सपोर्ट, हेल्प या फिर कमिटमेंट देने का समय होता है, तब एक व्यक्ति सिर्फ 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 और सिर्फ टावर लेकर आता है रिश्ते में, है ना, बनाने के बजाय उसे जो है ध्वस्त करने के चक्कर में रहता है, उसे टोटली मिटाने के चक्कर में रहता है, बहाने बनाता है, आइडियाज़ लगाता है कि कैसे भी करके रिश्ता टूट जाए। और जब टूट जाता है, ख़त्म हो जाता है, बर्बादी के अंतिम स्टेज पर होता है, तब जाकर बनाने की इच्छा या बनाने की नीयत होता है, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है कि कई बार और हज़ारों बार मैंने, क्योंकि हज़ार से ज़्यादा रीडिंग मैं कर चुकी हूँ आप सभी के लिए, कई बार मैंने ये ये कहावत आपसे कही भी है कि अब पछतावे क्या होवे जब चिड़िया चुग गई खेत, है ना। तो वही हसर यहाँ पर इस व्यक्ति का हो रहा है कि चिड़िया चुग गई खेत, यानी कि टावर आ गया, ख़त्म हो गया रिश्ता, बर्बाद हो गया रिलेशनशिप, और अब ये व्यक्ति इसे जो है बचाना चाह रहा है, अब ये व्यक्ति इस जो है पछतावे की अग्नि में जल रहा है और इसे किसी भी तरीके से रिलेशनशिप को बनाने की चाहत पैदा इसके मन के अंदर होती है। आपके बिना, आपसे दूर होकर कहीं ना कहीं इसका विशाल परिवार जो है, क्योंकि मुझे जहाँ तक लग रहा है कि बड़ी फैमिली में हो सकता है इसका उठना बैठना, इसका जन्म जो भी है, या फिर एक संयुक्त फैमिली में रहता है जो भी है, है ना, पैसे वाले फैमिली में ही रहता है ऐसा लग रहा है, जहाँ पर ऐसो आराम की कमी नहीं है, जहाँ पर धन दौलत की कमी नहीं है, मान नाम मान शोहरत की कमी नहीं है, पर एक चीज़ की कमी है, वो है आपका साथ। क्योंकि टेन ऑफ पेंटिकल्स के होते हुए भी सर्व सर्व चीज सर्व संपन्न हर चीज़ घर के अंदर या अपने जीवन में होते हुए भी किसी एक के साथ जो इसने नाइंसाफ़ी की है, किसी एक व्यक्ति का जो इसने मन दुखाया है, है ना, उसके उसके एक उसी एक इंसान की कमी इसे जो है अपने इस संयुक्त परिवार में या इसे अपनी फैमिली के अंदर वो उस व्यक्ति की कमी हमेशा खल रही है। ये अपने आप को ना ही संपन्न मानता है, ना ही ये व्यक्ति अपने आप को कंप्लीट मानता है, ना ही इसका उद्देश्य पूरा हो रहा है, ना ही इस व्यक्ति का जो है सपना पूरा हो रहा है, क्योंकि आपकी कमी यहाँ पर हमेशा रही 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 है और रहती ही रहेगी जब तक आप इसे आकर कंप्लीट नहीं करते हो। तो ये व्यक्ति आपसे दूर होकर क्या सोच रहा है, ये क्या महसूस कर रहा है, ये व्यक्ति आपसे दूर होकर आपके लिए जितना प्यार महसूस कर रहा है उतना ही इस प्यार को एक बनाने की जो है इच्छा है, ख्वाहिश ईश्वर से भी कर रहा है, है ना। आप अगर अपने पर्सन के चरित्र के बारे में पूछना चाहते हो कि इसके चरित्र में क्या बदलाव आया है, क्योंकि पास्ट में ये व्यक्ति शायद गलतियां बहुत बार करता आया है, जिसे जिसके वजह से पछताने की नौबत आ जाई है। तो चरित्र को लेकर, कैरेक्टर को लेकर, मन की शुद्धि को लेकर अगर आप जानना चाहते हो तो इससे बड़ा प्रूफ कुछ नहीं हो सकता। अगर ये व्यक्ति चरित्रहीन भी था, कई लोग होते हैं कि एक अफेयर से काम नहीं चलता, एक इंसान से मन नहीं भरता, तो बहुत जगह पर मुंह मारते हैं, बहुत सारे अफेयर्स रखते हैं, बहुत सारे रिलेशनशिप में जाते हैं।
टाइम पास वाला रिलेशनशिप बनाते हैं। तो अगर आपका पार्टनर बाई चांस ऐसे चरित्र वाला भी था तो आपको समझना है कि वो व्यक्ति अब अपने चरित्र में भी बदलाव इसने किया है, क्योंकि गुरु के अंदर है, गुरु के गुरु इनके अंदर बसी हुई है, गुरु जो भी है ईश्वर जिन्हें ये पूजते हैं, जिन्हें ये सम्मान करते हैं, है ना, मेंटर जिसे हम कहते हैं, गाइड जो गॉड होते हैं, है ना, वो इस व्यक्ति के अंदर सब कुछ साफ कर रहे हैं, इन्हें इन्हें टोटली पवित्र बना रहे हैं। क्यों पवित्र बना रहे हैं? क्योंकि सबसे पहले तो इस रिलेशनशिप के लायक ये नहीं है, टू ऑफ कप्स डिजर्व नहीं करता ये व्यक्ति, है ना, क्योंकि इसने गलतियां बहुत सारी की है। तो सबसे पहले जो भी गलत था वो चेंज हो चुका है और ये व्यक्ति अब जो है पहले वाले चरित्र में नहीं है, पहले वाले पहले जैसा व्यक्ति अब ये नहीं रहा, बदलाव हो चुका है। साथ ही साथ इस व्यक्ति की एक धारणा है या इस व्यक्ति की एक इच्छा है, है ना, जो पूरी भी होगी, क्योंकि हायरोफेंट पूरा होने वाला ही मेजर अरकाना होता है, है ना, कि ये पूरा होगा, है ना। इस व्यक्ति का प्यार टू ऑफ कप्स ये सच है, आज की डेट में सच है, कल की कल की तारीख में क्या था नहीं पता मुझे, पर आज की डेट में इस व्यक्ति का प्यार आपके लिए टोटली प्योरिटी से भरा हुआ है और ये व्यक्ति अपने इस प्यार को इस मंजिल तक, इस हद तक भी जो है लेकर जाना चाह रहा है और लेकर जाएगा भी, क्योंकि हायरोफेंट का मतलब ही है कि लव मैरिज में सक्सेस, और सक्सेस कैसे, वो आ, पहले वो बन जाए आपके काबिल, आपके लायक, आपके जैसा, है ना, सिक्स ऑफ अर्थ जैसा, यानी कि बराबर ये बन जाए। टू ऑफ कप्स के को हासिल करने के लिए, है ना, आपके पवित्र प्यार को हासिल करने के लिए पहले इसे लायक बनना पड़ेगा। तो वो सारा चीज़ यहाँ पर हो रहा है और लव मैरिज डेफिनेटली इस इस रिलेशनशिप का जो अंजाम है, है ना, वो लव मैरिज है। आप आपने देखा होगा कि हर रीडिंग में हायरोफेंट और टू ऑफ कप साथ नहीं आते। इसके आने का मतलब ही है कि ये ऑलरेडी प्री प्लान्ड है, ईश्वर का ये ऑलरेडी प्लानिंग का एक हिस्सा है, है ना, कि पहले अनुभव हो जाए, पहले गलतियों को सुधारा जाए। इस व्यक्ति में बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जिसे जिसे टू ऑफ कप्स की कैटेगरी में नहीं डाला जा सकता, है ना। तो कर्मा बदल कर अपने अपने अंदर की बुराई को निकाल कर जब एक व्यक्ति पवित्र बन जाता है, आपके लायक या आप जैसा बन जाता है, तब ईश्वर इसे मौका देता है। तो वही मौके वाली रीडिंग यहाँ पर यह है कि ये व्यक्ति भी आपसे दूर होकर समझ गया है और इसे अंजाम तक डेफिनेटली ईश्वर पहुंचाएंगे, लव मैरिज तक आप दोनों का रिलेशनशिप जाएगा। तो जो टावर आया है वो टावर भी कहीं ना कहीं खलबली मचाता है, वो टावर भी ये व्यक्ति सोचता है, बहुत दुख होता है इस व्यक्ति को जब भी ये उन कही हुई बातों को, उस जो जिस जिस दिन आप दोनों के बीच में रिश्ता खराब हुआ या टूटने की कगार पर आया है, जिस दिन इनका अंतिम फैसला रिलेशनशिप को तोड़ने का था, उन चीज़ों को लेकर भी बहुत बड़ा रिग्रेट आपको अपने पर्सन के अंदर देखने को मिलेगा जो अब आपसे दूर होकर हुई है। एस ऑफ पेंटिकल्स का मतलब ही होता है कि आपके साथ बिगनिंग चाह रहे चाह रहे हैं और वैल्यू भी चाह वैल्यू भी देना चाहते हैं, यानी कि सम्मान आपको देना चाहते हैं, है ना। वो ऐसा नहीं चाहते कि ज़बरदस्ती आकर आपके साथ रिलेशनशिप में जुड़े या आपकी मर्जी के बिना आपके साथ रिलेशनशिप में आकर जुड़े। ये व्यक्ति आपकी मर्जी भी जानना चाहता है, आपके फैसले का सम्मान भी करना चाहता है, आपके साथ शुरुआत भी करना चाहता है, जहाँ पर सबसे पहला नंबर आपका हो, पहले आपकी मर्जी पूछी जाएगी। अब तक तो शायद ये हो, होता है कि ये दूसरों की मर्जी पर ज़्यादा चलता है या अपनी मर्जी करता होगा, आपकी कभी भी वैल्यू आपसे कभी पूछता नहीं होगा कि आप क्या चाहते हो। पर ये एक ऐसा समय है जब ये व्यक्ति आपकी, आपसे ही पूछकर इस रिलेशनशिप को कैसे करना है, कैसे लेकर जाना है, हम ऐसा क्या करें कि हम दोनों का लव जो है हेरोफेंट में बदले, लव मैरिज में बदले, हम दोनों का रिलेशनशिप सक्सेस में जाए। तो आप दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या आप दोनों की सहमति के साथ ही ये अपने जीवन का हर फैसला लेना चाह रहा है, चाहे वो फैसला फैमिली से जुड़ा है, बिजनेस से जुड़ा है, कैरियर से जुड़ा है, मैरिज से जुड़ा है, या इस टूटे हुए रिश्ते को जोड़ने के बारे में जो भी राय है वो आपसे लेकर ही जो है इस रिश्ते में आगे बढ़ने की कोशिश ये व्यक्ति करने वाला है आपके साथ। तो ये रही वो भविष्यवाणी जो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट निकल कर आई है। और टू ऑफ कप्स में जब भी कोई व्यक्ति होता है या सोलमेट की एनर्जी में जब भी कोई व्यक्ति होता है तो देर सवेर उसे एहसास हो ही जाता है, वो फिर गलतियां करने से बाज आएगा, वो फिर गलतियां करने से हजार बार सोचेगा, है ना, क्योंकि सच्चे प्यार का एहसास उसे हो चुका होता है, है ना। तो एक्सपीरियंसिंग अनुभव इन्हीं सारी चीज़ों का इसे हुआ है। चलिए देखते हैं और कुछ मैसेजेस क्या है जो ये व्यक्ति आपसे दूर होकर फील कर रहे हैं। एक्सपेक्ट अ मिराकल, तो मैनिफेस्टेशन वालों के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी वाला मैसेज आया है। अगर आपने किया है, अगर आपने मांगा है, है ना, हम क्या कहते हैं कि बहुत सारे लोग मांगते हैं पर सबको हासिल नहीं होता है ना। चाहते, चाहत सबको होती है कि ये मिल जाए वो मिल जाए, पर हर इंसान की दुआ सच्ची नहीं होती, हर इंसान का मन सच्चा नहीं होता। सच्चे भावना से हम मांग नहीं सकते क्योंकि मन के अंदर पाप ना कहीं ना कहीं होता है, मन के अंदर दर्द कहीं ना कहीं होता है कि किसी ने मेरे साथ बुरा किया था, तो उस भावना से जब हम मांगेंगे तो मिलेगा नहीं। पर ये जो कार्ड आया है वो उन, उन पवित्र आत्माओं के लिए या उन पवित्र लोगों के लिए आया है जिसने निश्चल भावना से निस्वार्थ होकर चाहे जितना धोखा खाया, चाहे जितना दर्द का, काटा है, फिर भी कभी अपने पार्टनर पर इल्ज़ाम नहीं लगा, उसके लिए बुरा नहीं सोचा। तो वैसे ही व्यक्तियों का जो है मैनिफेस्टेशन दुआ कबूल किया जाता है। तो अगर आपने किया है, मैनिफेस्टेशन मांगा है, तो आप, अ, कोई जादू चमत्कार या अनएक्सपेक्टेड कोई ना कोई मिराकल, अ, जो है एक्सपेक्ट करो, क्योंकि ये होने वाला है। मिराकल का मतलब ही चमत्कार होता है, जादू होता है, जो हो किसी भी वक्त आपके जीवन में घट सकता है, ठीक है। तो ये एक एंजल की तरफ से आपके लिए संदेश आया है।
विन विन वाली सिचुएशन या या फिर लूज लूज वाली सिचुएशन। नंबर फाइव की एनर्जी बिल्कुल यहाँ पर आ चुकी है निकलकर, जो ये कहती है कि या तो इसे जीता जाएगा या इसे हारा जाएगा, एक ना एक फैसला यहाँ पर लेना ही पड़ेगा गाइज, है ना। या तो जीतने के लिए बढ़ना है या फिर हमेशा के लिए खोने के लिए बढ़ना है, पर एक जगह पर ही जो है अटक कर कभी भी रिलेशनशिप का फैसला नहीं होता है। तो ईश्वर ने इस व्यक्ति को भी शायद यही यही कमांड दिया है, ईश्वर ने भी इस व्यक्ति को यही वार्निंग दी है, है ना, क्योंकि अवेकनिंग यहाँ पर हो रही है ना, और इस अवेकनिंग में इस व्यक्ति को यही लेसन मिला है, है ना, कि या तो तुम जीतने के लिए अब आगे बढ़ो या तुम हार जाओगे, है ना, पर तुम्हें लेना होगा एक फैसला, क्योंकि तुम्हारे अटक जाने से या तुम्हारे पछतावे करने से, है ना, कुछ बदलने वाला नहीं है। अगर तुम बदलना चाहते हो तो आगे बढ़ो, या तो दो में से एक ही होगा ना गाइज, या तो हारेगा या जीतेगा, आपको इससे बड़ा क्या होगा। पर इसे, इसके लिए तो निकलना पड़ेगा मैदान में, इसके लिए लड़ना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें त्यागनी पड़ेगी, बहुत सारा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, धन छोड़ना पड़ सकता है, अपना कैरियर छोड़ना पड़ सकता है, अपना परिवार छोड़ना पड़ सकता है, अहंकार छोड़ना पड़ सकता है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ों को त्याग करोगे तब जाकर आपको एक फैसला मिलेगा, या जीतने का फैसला मिलेगा या फिर हारने का फैसला मिलेगा। मैं आपके लिए रैंडमली यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डेक, हैंड रिटन मैसेजेस का डेक है यहाँ पर। मैं बस ऐसे ही करके एक मैसेज आपके लिए जो है यहाँ से ले रही हूँ, एक मैसेज आपके पर्सन की तरफ से, ठीक है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक, जो निकलेगा वो निकलेगा गाइस, ठीक है। ओके, तो आपके पर्सन ने कह दिया है कि तुम्हें आज भी देखता हूँ। मैंने बस रैंडमली एक मैसेज ये जानने के लिए कि ये व्यक्ति आपसे दूर होकर आखिर क्या सोचते हैं, क्या करते हैं या क्या महसूस करते हैं, तो इन्होंने कह दिया कि तुम्हें मैं आज भी देखता हूँ, है ना, खुलेआम सरेआम शायद नहीं देखते, है ना, पर चुपके चुपके चोरी चोरी आपको देखते हैं। कहने का मतलब है वही वही जासूसी वाली एनर्जी, वही स्टॉकिंग वाली जो पेज का कार्ड होता है ना हमारे TAROT READING में, जो आज यहाँ नहीं निकल कर आया, page of pentacles, page of cups, page of earth, ये सारी चीज़ें स्टॉकिंग की तरफ इशारा करती है। तो ये व्यक्ति सोशल साइट्स पर बहुत ज़्यादा एक्टिव भी है और चोरी चोरी आपका दीदार करता है, आपके बारे में बहुत सारी बातें जानकारी में रखता है आपके, क्योंकि आपके जीवन से जुड़ा हुआ है ये व्यक्ति, तो आपसे दूर नहीं रह पा रहा। तो ये एक मैसेज इनकी तरफ से रैंडमली मैंने निकाला। I hope आपको गाइज ये रीडिंग समझ में आई है कि आपसे दूर होकर आपके पर्सन की अवस्था कैसी है, ये व्यक्ति कैसा फील करता है, कैसा महसूस करता है, आपको शायद सब कुछ पता चल गया है। तो चलिए इतना कहते हुए एक एक शेयर कर दीजिए रीडिंग को, पहुंचा दीजिए उन लोगों तक जिनको हीलिंग की ज़रूरत है, जिनकी तबीयत ख़राब है, जो प्यार में जो है पागल हो चुके हैं, जो किसी का इंतज़ार करते करते थक गए हैं, थोड़े से दुखते हुए दिलों को भी थोड़ी राहत मिल जाएगी, उन्हें भी जीवन जीने का एक उद्देश्य मिल जाएगा, हौसला मिलेगा आपके एक शेयर से। इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. Pile number two, D A G P N Q S V F I K X और वाई। जिनके भी पर्सन का नाम का पहला अक्षर पाइल नंबर टू में छुपा हुआ है, तो चलिए देखते हैं कि आपसे दूरी बनाकर या आपसे दूर होकर आखिर वो व्यक्ति महसूस क्या कर रहे हैं। ट्रांसफॉर्मेशन, डेथ की एनर्जी नंबर थर्टीन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। And we have stress number seven. तो देखिए आपके पर्सन का जीवन यही है अभी, जैसा आपको यहाँ पर दिखा है। सबसे पहले स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। स्ट्रेस का मतलब सीधा साधा अर्थ क्या होता है, एक व्यक्ति जिसके दिमाग पर बहुत सारा बोझ है, एक ऐसा व्यक्ति जो उन बोझ को हल्का नहीं कर पा रहा, जिसे कुछ समझ में नहीं आ रहा, न रास्ता समझ में आ रहा है, ना उन प्रॉब्लम से छुटकारा पाने की कोई तरकीब नि-, निकाल पा रहा है। हर चीज़ का तनाव इस व्यक्ति के अंदर जो है इस व्यक्ति को तकलीफ दे रहा है, तकलीफ में है ये व्यक्ति, इतना समझना आपके लिए ज़रूरी है। तो आपसे दूर होकर वो कैसा महसूस कर रहे हैं, तो इसका पहला जवाब आपको यही मिला है, स्ट्रेस, जो ये बताता है कि आपसे दूर होकर इस व्यक्ति की मुसीबतें बढ़ गई है, इस व्यक्ति की ज़िंदगी में तकलीफें बढ़ गई है। आसान नहीं है बिल्कुल भी ज़िंदगी। अगर स्ट्रेस आया है इसका मतलब क्या है कि क्या ये व्यक्ति खुश है? नहीं। क्या ये व्यक्ति मुस्कुरा रहा है? नहीं। क्या इसकी समस्याएं हल हो गई है? नहीं। पर बावजूद इसके क्या हो रहा है कि आपसे दूर होकर और भी ज़्यादा तकलीफ में ये व्यक्ति पड़ गया है। पहला जवाब ये। दूसरा तो आ गया है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड, जिसका मतलब यही है कि इस व्यक्ति के अंदर इतने सारे चेंजेस हुए हैं, है ना, इमोशनली ये व्यक्ति चेंज हो चुका है, इस व्यक्ति के का दिल का हाल अलग है, इस व्यक्ति के शरीर का हाल अलग है, इस व्यक्ति की परिस्थितियाँ अलग है। बहुत सारी चीज़ें जिसमें सुधार की आवश्यकता थी वो बदल रही है, है ना। ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी इस व्यक्ति की हुई है। और सबसे इम्पोर्टेंट डेथ का जो कार्ड आता है ना, वो सिर्फ बदलाव को नहीं बताता, वो कहीं ना कहीं आपसे ये कहता है कि आपके पर्सन और आपके बीच का जो हिसाब किताब था, जो अभी क्लियर हुए बिना, यानी कि हिसाब किताब बराबर होना था, हिसाब किताब बराबर नहीं हो पाया, तो जो चीज़ें बराबर नहीं हो पाई और उससे पहले ही रिलेशनशिप, अ, जो है टूट गया या रिलेशनशिप अलग, अ, आप दोनों हो गए हो, उसका फिर से जो है हिसाब किताब पूरा करने के लिए रीबर्थ हो रहा है। आप दोनों के रिलेशनशिप में रीबर्थ है और रीबर्थ का कनेक्शन आपके पास्ट लाइफ से होता है, आपके पूर्व जन्म के हिसाब किताब से होता है, ठीक है। तो डेथ हुआ है यानी कि अंजाम अब इसका रीबर्थ होगा, पर अभी की जो हालत है, अभी की जो सिचुएशन है, बहुत सारे इमोशनल, अ, जो है अप एंड डाउन से आपके पर्सन गुजर रहे हैं, साथ में तकलीफों का जो मंजर है वो थोड़ा सा भयानक है, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्मेशन और स्ट्रेस आपके पर्सन की दो बातें हैं जो ईश्वर ने हमें बताई है। एक तो रिलेशनशिप को लेकर बताई है और एक उनके व्यक्तिगत जीवन के बारे में आपको बताई है कि शायद रिश्ते को लेकर, दूरी को लेकर, लाइफ के प्रॉब्लम्स को लेकर, है ना, कुछ तंगी को लेकर, फाइनेंसेस को लेकर, फैमिली को लेकर, अ, जो है स्ट्रेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवरलोडेड है। चलिए अब TAROT से जानकारी और लेते हैं। जजमेंट, स्ट्रेस, तनाव इस चीज़ का भी है। किस चीज़ का स्ट्रेस है ये भी मुझे आपको जानकारी देनी है, क्योंकि स्ट्रेस आया है, है ना, तो इसका किस चीज़ का संबंध है इस स्ट्रेस से जुड़ा हुआ, ये भी आपको पता चलेगा। फिर से वही स्ट्रेस वाली energy, five of swords, six of pentacles. Guys मुझे सिर्फ एक कार्ड चाहिए था, मैंने एट कार्ड्स की रीडिंग की थी, पर यहाँ पर आ गया है फोर ऑफ सोर्ड्स। बॉटम में हर्मिट आया है, अब मैंने, मैंने ले लिया है, अब आया है निकल कर, है ना, तो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, मैंने ले लिया है इस कार्ड को। हर्मिट आ गया। चलिए दूसरे डेक से मैं सिर्फ चार ही लूंगी क्योंकि Nine of fire, four of earth, five of earth, four, four and five. वाह, बॉटम में थ्री ऑफ फायर की एनर्जी आई है निकलकर, थ्री ऑफ फायर। तो चलिए गाइस, रीडिंग को आपको अंतिम तक समझना है, ठीक है? बीच बीच में छोड़कर भागना नहीं है, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी कभी भी अच्छी नहीं होती है। तो चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। साइन और एलिमेंट में आज वर्गो के लिए रीडिंग खास है क्योंकि मेजर अरकाना का हर्मिट आया है। इसके अलावा हमारे पास एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। अच्छा, साइन और एलिमेंट बताऊं इससे पहले ये बता दूं कि रीडिंग हर जेंडर के लिए होती है। आ, कई बार ऐसे सवाल करते हो आप में से कुछ लोग कि सिर्फ लड़कियों के लिए है। अरे भाई, लड़कियों के लिए सिर्फ रीडिंग क्यों होगी, है ना? जेंडर नहीं होता TAROT में, लड़के लड़कियां, मेल फीमेल, किसी भी जेंडर के लोग जो है इस रीडिंग को देख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा, क्या कहा था कि एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। Earth sign Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि। Fire sign Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु और मेष राशि। पर यहाँ पर आज वाटर साइन नदारत है, गायब है। तो चलिए, आपसे दूर होकर ये व्यक्ति कैसा महसूस कर रहे हैं, इसका जवाब मुझे आपको देना है। जो तनाव है, जो स्ट्रेस है, वो किस किस चीज़ को लेकर है, इसका भी मैं आपको जवाब दे दूंगी। रीबर्थ हो रहा है क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन आया है, तो जो जन्म हो रहा है, जो जन्म लेने वाला है, वो जन्म किस चीज़ को लेकर होने वाला है, ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो बने रहिए रीडिंग पर। सबसे पहले इस व्यक्ति का जो तनाव है, स्ट्रेस है, तकलीफ जो दिखा है, भारी भरकम बोझ, सर पर बोझ कुछ तो है जो उतर नहीं रहा, उतार नहीं पा रहे हैं, तो वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही यहाँ पर ये है कि इस व्यक्ति को ऐसा फील होता है कि इस व्यक्ति ने बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी कर दी। जजमेंट, फैसला, जजमेंट का जो ये कार्ड आया है ना, वो यही बता रहा है कि फैसला गलत ले लिया मैंने, मेरे मुंह से गलत निकल गया है ना, मेरा एक्शन सही नहीं था, है ना, मेरा, मैंने जो प्लान किया था वो ऐसा नहीं था, मुझसे इतनी बड़ी भूल हो गई, मैं कैसे इतना इतना गलत फैसला ले सकता हूँ। तो जो स्ट्रेस यहाँ पर आया है उसका ताल्लुक एक गलत फैसले से है, एक गलत निर्णय से है, एक गलत डिसीजन से है जो इस व्यक्ति ने लिया था। तो क्या फैसला लिया था ये भी मैं आपको बता दूं। इस व्यक्ति ने आपके साथ कौन सा एक ऐसा गलत फैसला लिया था जो आज इसके सर पर तांडव बनकर नाच रहा है, जिस पर ये पछता रहा है, तो वो गलत फैसला था ब्रेकअप लेने का, फोर ऑफ सोर्ड्स। ये इस इस रीडिंग का सबसे मतलब इतनी खूबसूरत ढंग से जो है सिलसिलेवार से जो है कार्ड्स आए हैं ना, जो एक के बाद दूसरे को क्लैरिफाई कर रहा है। गलत फैसला लिया गया जिसके वजह से बहुत ज़्यादा तनाव है, और तनाव किस लिए हुआ है, फैसला कौन सी चीज़ को लेकर किया गया है, फोर ऑफ सोर्ड्स को लेकर, यानी कि एक ब्रेकअप का फैसला, दूर होने का फैसला, आपसे जुदा होने का फैसला, आपके साथ रिश्ता, रिश्ते को कट करने का जो फैसला था, आपसे कॉन्टैक्टलेस होने का फैसला, दिल की बात नहीं सुनना है अब, है ना, रिश्ते में नहीं रहना है अब, रिश्ता गया इधर तुम गए उधर, मैं गया किसी और तरफ, है ना, मुझे अब रिलेशनशिप में तुम्हारे साथ रहना ही नहीं है। यही वो एक सबसे बड़ी महाभूल या महागलती इस व्यक्ति से हो गई जिसका पछतावा इस व्यक्ति को अब जाकर हो रहा है। दूसरा मैं आपको बता दूं कि क्या है इस व्यक्ति के जीवन में, फोर ऑफ अर्थ भी आया है, फोर ऑफ फायर भी आया है। इस रिलेशनशिप में क्या हुआ है, देखो फोर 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 चारों ही तरफ one two three triple four वाली एनर्जी आज एंजल नंबर निकल कर यहाँ पर आई है। एक गलत फैसला इस इंसान द्वारा लिया गया, एक गलत फैसला इस व्यक्ति की जिंदगी को जो है अब तबाही की कगार पर लेकर आ चुका है गाइस। क्यों? क्योंकि ये व्यक्ति आपसे अब जुदा नहीं हो पा रहा है, ये व्यक्ति अब आपसे दूर नहीं हो पा रहा। फोर ऑफ अर्थ का मतलब ही तो यही होता है, है ना, जिससे अलग होने के लिए साजिशें रची गई, जिससे रिश्ता तोड़ने के लिए तमाम जो है बहानों का पहाड़ खड़ा कर दिया गया, जिस व्यक्ति की दिल की कभी सुनी नहीं, जिस व्यक्ति के जज्बातों को कभी महसूस नहीं किया, उसी व्यक्ति को आज पाने का लालच यहाँ पर क्यों नजर आता है? उसी व्यक्ति के करीब होने का मन क्यों होता है? उसी व्यक्ति को देखने का मन क्यों होता है? उसी व्यक्ति को भूल क्यों नहीं पा रहे हैं? फोर ऑफ अर्थ का मतलब ही चुनु मुनु वाला कार्ड, यानी कि लालच वाली एनर्जी, किसी को दिल दिमाग में बसाने वाली एनर्जी, जिसको पाने की जो है उच्च इच्छा होने की एनर्जी होती है फोर, फोर ऑफ अर्थ। तो इस व्यक्ति को अब ये लालच क्यों सता रहा है, जबकि तोड़ने का फैसला है ना, जोड़ने के बजाय इस रिश्ते को तोड़ने का फैसला भी इसी व्यक्ति ने लिया है। तो चार का वार यहाँ पर आज आपको आपके पर्सन के ऊपर एंजल मार मारती हुई दिख रही है कि एंजल ने इस व्यक्ति को बहुत अच्छे ढंग से सबक सिखाया है कि जिसकी तुम तुमने जो तुम्हारे पास था, जिसे तुम हासिल कर सकते थे, तुमने उस वक्त तो उसे संबंध तोड़ लिए। अब उस व्यक्ति से संबंध तोड़ने के बाद तुम्हें लग रहा है अपना फैसला गलत हो गया, और गलत होने के बाद अब उस व्यक्ति को ही जो है अपने फैसले को चेंज करना चाह रहे हो, उसकी ज़रूरत महसूस हो रही है, उसके लिए डर रहे हो, उस वो किसी और का ना हो जाए इसके लिए तुम जो है घबराए हुए हो। तो ये है चार का वार जो एंजल ने इस व्यक्ति पर मारी है, बहुत ज़बरदस्त गाइस। वहीं पर फोर ऑफ फायर आया है, ये बता रहा है कि डेफिनेटली है ना, तनाव किस चीज़ को लेकर है कि तनाव रिश्ते को मजबूत नहीं बना पाया मैं, रिश्ते में जो है हमेशा जो है लुढ़कता रहा हूँ मैं, रिश्ते में कभी भी जो है एक जगह पर टिक कर रहे ना तब जाकर रिश्ता मजबूत बने, पर ये व्यक्ति हमेशा आपके कंधों पर जो है रिश्ते का बोझ डालकर ये व्यक्ति हमेशा अपने लिए राहत ढूंढता हुआ, अपने लिए जो है खुशियाँ ढूंढता हुआ, आपको जो आपके ऊपर सारा का सारा जिम्मा छोड़कर ये व्यक्ति कभी इस रिश्ते में स्टेबल रहा ही नहीं, तो रिश्ता मजबूत कैसे बनेगा। ट्विन फ्लेम के लिए भी आज की रीडिंग जो है यहाँ पर नजर आई है, ठीक है। तो बहुत ही अलग सोच रहा है ये व्यक्ति अभी आपसे दूर होकर कि कितनी बड़ी गलती, कितना बड़ा अपराध या कितना बड़ा जो है नाइंसाफ़ी वाला फैसला मैंने कर लिया। अब जिसे छोड़कर आया हूँ पीछे, उसी की ज़रूरत है यहाँ पर, उसी की इच्छा है वहाँ पर, उसी को देखे बिना नहीं रहा जा रहा, उसी को पाने की लालच है मन के अंदर। पर कैसे होगा ये लालच, अब कैसे पूरा होगा? क्योंकि यहाँ पर नाइन ऑफ फायर भी है और नाइन ऑफ फायर बता रहा है, है ना, कि ये व्यक्ति टोटली जितना भी जिम्मा है ना रिश्ते का बर्बादी के पीछे, जो भी जिम्मा है वो व्यक्ति खुद पर ले रहा है गाइज। आपसे दूर होकर ये व्यक्ति खुद को जिम्मेवार मानता है। I am the one, मैं ही वो रीजन हूँ, मैं ही वो कारण हूँ, मैं ही वो व्यक्ति हूँ जिसके वजह से आज ये सब कुछ इस रिश्ते में घटनाएं घट रही है। मैं अगर, है ना, उसी वक्त अगर संभल जाता, उसी वक्त मैंने थोड़ा सा गौर कर लिया होता, थोड़ा सीरियसली जो है मैंने इस रिलेशनशिप को वक्त दिया होता, ब्रेकअप लेने से पहले इसे वक्त लेना चाहिए था, इसे थोड़ा सा आपसे समय मांगना चाहिए था, इसे आपकी, आपकी इच्छा भी जो है इसे सो, सुननी थी, है ना। कोई तो कोई दूसरा ऑप्शन है, प्रॉब्लम्स है, टेन ऑफ वैंड्स का प्रॉब्लम यहाँ पर दिख रहा है, four of fire arrange marriage का प्रॉब्लम यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है, बहुत सारी चीज़ों का ऑब्स्टिकल दिख रहा है। फिर भी ब्रेकअप लेने से पहले थोड़ा सा समय इसने ले लिया होता, कोई दूसरा रास्ता इसने चुन लिया होता, आपसे वक्त मांग लिया होता, आपसे कोई सजेशन मांग लिया होता, तब आज इस व्यक्ति को ये नहीं कहना पड़ता कि मैं तो देखो यहाँ पर हार कर लुट कर बर्बाद पड़ गया हूँ, मैं तो हार गया हूँ, इस रिश्ते को हार गया हूँ, उस पर्सन को हार गया हूँ, इस रिश्ते का भरोसा मैं खो चुका हूँ, है ना, मैं तो अब किसी लायक रहा ही नहीं। ये नालायकी वाला ही कार्ड होता है जो इंसान खुद अंदर से महसूस करता है। मतलब आपको ना जाकर इस व्यक्ति को ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि तुमने ये ये गलती की, तुमने मुझसे ब्रेकअप लेने का फैसला लिया, तुमने मुझे हर्ट किया, तुमने हमेशा परिवार की सुनी, तुमने हमेशा जो है अपनी सुनी, है ना, तुमने मेरे साथ इतना गलत कैसे किया। आपको जाकर इस व्यक्ति को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये व्यक्ति अपनी हार को खुद मान रहा है और हार का जो वजह है वो खुद को ही जिम्मेवार भी ये व्यक्ति ठहरा चुका है, है ना। बहुत बड़ा घाव है गाइज। नाइन ऑफ फायर का मतलब दिल के अंदर बहुत बड़ा चोट है, लूजर वाला चोट, फेलियर वाला चोट, गलत होने का चोट, गलत होने का एहसास, दूसरों की सुनने सुनकर जो कर की है ना मनमर्जी, उसका एहसास होता है नाइन ऑफ फायर। बहुत बड़ा इनके लिए तो ऐसा है ना कि बहुत बड़ा, जैसे कि एक जंग ही हार गया है, एक रिश्ते का जंग हार गया है, एक इंसान के भरोसे का जंग हार गया है। इस तरीके से जो है ये व्यक्ति आपसे दूर होकर महसूस कर रहे हैं। वहीं पर साथ ही साथ अगर हम बात करें, थ्री ऑफ फायर यहाँ पर आया है बॉटम ऑफ द डेक में, और दूसरी तरफ आया है हर्मिट का कार्ड। दोनों ही एनर्जी बिल्कुल एक लंबे इंतजार के बाद वापस आने की एनर्जी होती है। अभी आपके पर्सन को अगर हम गौर से देखें तो इसका शरीर से लेकर, इसकी आत्मा से लेकर, इसके दिमाग से लेकर हर हर इंच का, एक एक कतरे का ना शुद्धिकरण यहाँ पर ईश्वर कर रहे हैं। समझ गए?
ऐसे ही मतलब चमत्कार नहीं होता कि इंसान कल कल जाकर आपको ब्रेकअप देता है और दो दिन बाद उसको एहसास हो जाता है कि मुझसे गलती हुई। नहीं, एक बहुत बड़ा प्रोसेस है, एक आत्मगलानी का, पछतावे का भी एक प्रोसेस होता है। जब तक ईश्वर उसे उस प्रोसेस में डालेंगे नहीं ना, तब तक इंसान चेंज नहीं होता। तो आपके पर्सन भी अभी हर्मिट के एनर्जी में है, या जो गलत करने से डर रहा है, जो अब अपने मुंह से एक शब्द निकालने से भी डर रहा है कि मैं कुछ बोलूं तो शायद क्या पता गलत बोल जाऊं, है ना, क्या पता मैं अच्छी नीयत से बोलूं पर उसे गलत समझ में आ जाए। इससे अच्छा है कि मैं खामोश ही रहूं जब तक मुझे कोई प्लान नहीं बनता, जब तक मैं कोई प्लान नहीं कर लेता, या जब तक मेरे सामने कोई अच्छा अच्छा ऑप्शन या अच्छा रास्ता नहीं दिखता, तब तक मैं चू नहीं करूंगा, तब तक मैं बोलूंगा नहीं, मैं उससे दूरी बनाए रहूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि मेरे अंदर की जितनी भी गल, गलत भावनाएं हैं, गलतियां जो मैं करता आया हूँ या करती आई हूँ, मैं जब तक उसे सुधार नहीं लेता तब तक मैं उससे दूरी बनाऊंगा या दूरी बनाऊंगी, मैं उसके सामने नहीं जाऊंगा, है ना, क्योंकि मैं रिश्ते को और ख़राब नहीं करना चाहता या चाहती, मैं पहले खुद को सुधारना चाहता हूँ या चाहती हूँ। तो हर्मिट का मतलब ही होता है वो सुधार वाला समय, जहाँ पर इंसान बहुत सुस्त पड़ जाता है, जहाँ पर इंसान बहुत स्लो हो जाता है, कुछ करना तो चाहता है पर चाह कर भी दूसरों के लिए कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि पहले सोचता है कि मेरे अंदर का जो भी गलत इंसान है या जो भी मेरे अंदर का गलत गलत है, है ना, उसे मैं पहले सुधार लूँ। तो बहुत अच्छा स्पिरिचुअल अवेकनिंग, गुरु के संरक्षण में, ईश्वर के संरक्षण में आपके बद, आपके इंसान के अंदर तब्दीली आ रही है, बदलाव हो रहे हैं, पर धीरे धीरे ये सारी चीज़ें हो रही है, जिसका जिसका इफेक्ट क्या होता है, नो कॉन्टैक्ट होता है, नो कांटेक्ट में चला जाता है आपका पर्सन, है ना, बातचीत नहीं कर पाता आपका पर्सन, रिश्ते को सुधारने के लिए कुछ कर नहीं पाता, पर धीरे धीरे मंजिल की तरफ बढ़ना चाह रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं इनके पर्सनल लाइफ में क्या है। फाइव ऑफ अर्थ का कार्ड आया है, दूसरी तरफ फाइव ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड आया है। और फाइव ऑफ अर्थ का मतलब होता है हमेशा उस इंसान की ज़रूरत को महसूस करना या उस इंसान के साथ को महसूस करना जो आज उनके साथ नहीं है, है ना। तो ये व्यक्ति भी आपके उसी साथ के लिए तड़प रहा है, ये व्यक्ति आज भी आपको अपने करीब पाने के लिए तड़प रहा है। इसके एनर्जी में अगर आप देखो ना तो तड़प के बाहर, तड़प के अलावा कुछ और है ही नहीं, तड़पना ही है। अपनी लाइफ की प्रॉब्लम से तड़पना एक तरफ है, जूझ रहा है, है ना, लड़ रहा है, है ना, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस वाली एनर्जी फाइव ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पर बेगाने बहुत सारे हैं इनके आसपास, अपनापन कहीं नहीं है, दिखावा वाला प्यार ये व्यक्ति महसूस करता है, है ना। सबके अंदर इस व्यक्ति को अपनापन कहीं पर ढूंढ कर भी नहीं मिल रहा, साथ तो दूर की बात है, मीठे दो शब्द भी जो है कोई इस व्यक्ति से आकर बोलता नहीं है, सभी लोग इन पर ताने मारते हैं, है ना, इनको जो है भला बुरा कहते हैं, इनके अंदर बहुत सारी कमियां गिनाते हैं कि तुम तुमसे नहीं हो पाएगा, तुम किसी काम के नहीं हो, तुम नालायक हो, इस तरीके के मतलब अपनों से ही ना बहुत ज़्यादा ठुकराने वाली एनर्जी होती है फाइव ऑफ सोर्ड्स। अपने पराए गैर जो भी है वहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स है। तो वहीं पर दूसरी तरफ फाइव ऑफ अर्थ, इस अकेलेपन में इसे आपकी याद आती है, इस अकेलेपन में आपका साथ याद आता है, इस अकेलेपन में आपका, आपका करीब होना महसूस होता है और बहुत ज़्यादा रोता है आपसे दूर होकर आपका ये व्यक्ति। वहीं पर आया है टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड, जो ये क्लियर कट बताता है, है ना, कि तनाव का वजह एक रिलेशनशिप तो है ही, रिलेशनशिप में टूटना, रिलेशनशिप को तोड़ना, रिलेशनशिप में न-, बेवजह गलत गलत फैसले लेते चले जाना, ये तो एक बहुत बड़ी वजह है ही। पर दूसरी वजह एक बोझ है, एक, एक फैमिली का, फैमिली का ही direct connection ten of wands का, इसमें उससे हम किसी चीज़ से जोड़ नहीं सकते। टेन ऑफ वैंड्स का मतलब है परिवार की आर्थिक स्थिति को संभालना, परिवार के लिए कमाना, परिवार के लिए मर मिटना, परिवार के लिए अपने सपनों को त्याग देना, इतना तक कि परिवार के लिए अपने प्यार तक को त्याग देना। टेन ऑफ वैंड्स इस तरीके का एक फैमिली बर्डन होता है पाइल नंबर टू, जिसे आपको समझने की ज़रूरत है। और आपको ये भी समझना है क्योंकि प्यार अगर आपने किया है इस व्यक्ति से तो सिर्फ इसके सुख से नहीं, इसके दुख से भी आपको जुड़ने की ज़रूरत है। तो टेन ऑफ वैंड्स बताता है कि कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा इस व्यक्ति के ऊपर प्रेशर आ गया था कि इसे हल्का करने का इसके पास कोई तरकीब या उपाय नहीं था और अच-, अचानक से अनएक्सपेक्टेड वे में लिया गया, अ, ब्रेकअप का जो फैसला था वही आज इस व्यक्ति को जो है तोड़ रहा है। धीरे-धीरे ये व्यक्ति खुद में ही खो चुका है, धीरे-धीरे ये व्यक्ति इतना ज़्यादा थक, थकान से भर चुका है कि इसमें जो है अब किसी के लिए कुछ करने की क्षमता बची ही नहीं। जीरो, जीरो लेवल पर है आपके इस पर्सन की एनर्जी, समझ रहे हो। तो सिक्स ऑफ पेंटिकल्स भी आया है जो ये बताता है कि बिल्कुल, आ, इस व्यक्ति का जो ये, फिर से मैं वही बार-बार रिपीट करूंगी क्योंकि आज का बड़ा कार्ड जजमेंट है यहाँ पर आया है, जो ये बताता है कि इस व्यक्ति का मन इस तरीके से अब ना इसे ताने मार रहा है या इस व्यक्ति का मन इस व्यक्ति को इतना ज़्यादा झुलसा रहा है अंदर से, जहाँ पर बार-बार यही एक सवाल आता है कि तुम्हारी नाकाम कामयाबी या तुम्हारा रिश्ते में है ना कुछ कर नहीं पाना है ना, ये तुम्हारी ही लाचारी है, तुम्हारी ही कमजोरी है। तुमने कई बार, मतलब एक बार नहीं इसने गलत फैसला लिया है, है ना, सिर्फ सेपरेशन का फैसला इससे गलत नहीं हुआ है, इसने तो रिलेशनशिप में जो है, अ, कभी कुछ दिया ही नहीं है। ये तक इस व्यक्ति को ताने जो है मिल रहे हैं, ईश्वर से भी मिल रहे होंगे, इसके दोस्तों से भी मिल रहे होंगे, इसके अंतरात्मा भी इसे यही ताना देती है कि वक्त रहते संभल जाते, वक्त रहते जो है इस रिश्ते को है ना छोड़ते नहीं और इस रिश्ते को साथ में अपने पार्टनर के साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर अगर बढ़ने की कोशिश करते, बैलेंस अगर रिलेशनशिप को कर देते, तो आज तुम्हें अपने आप को गाली देने की, कोसने की और खुद अकेले तड़पने की जरूरत ही नहीं पड़ती। तो ये व्यक्ति आपसे दूर होकर बहुत सारी तक-, चीज़ों को समझ रहा है, पर आपको समझने की एक ज़रूरत है कि भले ही इसका फैसला जल्दबाजी में लिया है, इसने फैसला जल्दबाजी में किया है, पर आपको सो, सोचना है कि आर्थिक और परिवार की पारिवारिक बाधाएं और समस्याएं एक बोझ की तरह इस व्यक्ति के ऊपर थी, जिसकी वजह से ही जल्दबाजी में झटपट लिया गया इसका एक गलत फैसला है, जो आज इस व्यक्ति को खुद को ही ताना दिए जा रहा है, इस व्यक्ति को बर्बाद किए जा रहा है। आपकी तरफ सोचने पर बहुत ज़्यादा मजबूर इस व्यक्ति को होना पड़ रहा है। और, और कहते हैं ना कि भीड़, भीड़ वाला ही कार्ड होता है नाइन ऑफ फायर की भीड़ में बैठकर कोई व्यक्ति तन्हाई में रो रहा है। कितना अजीब सेंटेंस निकला है मेरे मुंह से, आप खुद सु-, सुन लीजिए कि भीड़ में बैठकर एक व्यक्ति तन्हा रो रहा है। किसके लिए रो, रो, रो रहा है? जिसको वो अकेले पीछे छोड़ आया है, जिससे अपने नाते रिश्ते तोड़ आया है, जिससे उसने अलविदा कह दिया है, उसी व्यक्ति के लिए आज ये व्यक्ति तन्हाई में आंसू गिरा रहा है, उसी व्यक्ति के कंधे पर रोना चाह रहा है, पर वो व्यक्ति आज यहाँ पर है ही नहीं। थ्री ऑफ वैंड्स इसके इंतज़ार को दिखा रहा है और ये कह रहा है कि आज भले ही मैं दूसरों के सपनों को पूरा करने पर लगा हुआ हूँ, आज भले ही मैं दूसरों के लिए अपना जीवन त्याग रहा हूँ, पर एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब मैं भी अपने सपनों की तरफ आगे निकलूंगा और उसे पूरा करूंगा। तो चलिए देखते हैं एक मैसेज इनकी तरफ से आपके लिए क्या है। वर्क ऑन योर कनेक्शन, बहुत अच्छा, बहुत लाजवाब, मेरा तो बहुत पसंदीदा कार्ड है ये, क्योंकि जब भी कुछ बनने की बात आती है ना तो मेरा हौसला बढ़ जाता है। मुझे लगता है कि अगर आप थोड़ा सा अपने पार्टनर को, इनकी सिचुएशन को समझने की कोशिश करो, इनके, इनकी जगह पर अगर आप खुद को एक बार रख कर देखने की कोशिश करो तो आप भी इन्हें माफ़ कर दोगे। थोड़ी मेहनत आपकी तरफ से, थोड़ी मेहनत इनकी तरफ से अगर हो जाए तो देखो कितनी जल्दी ये जो फोर ऑफ सोर्ड है ना, ये फोर ऑफ फायर में बदलेगा, है ना। ये टूटा हुआ रिश्ता किस तरीके से मजबूत बनेगा, आप दोनों किस तरीके से एक दूसरे के हमेशा के लिए बन जाओगे। पर दो कंधों का होना तो ज़रूरी है ना गाइज, दो कंधे नहीं मिलेंगे, दो कदम साथ नहीं चलोगे तो फिर रिश्ता कैसे बनेगा। तो ईश्वर आपसे, आपसे कह रही है कि इस रिश्ते पर करो, कुछ तो करो, काम तो करो, इस रिश्ते को बचाओ, इस रिश्ते को बनाने की कोशिश करो, है ना। और जजमेंट आया है तो फैसला भी आएगा डेफिनेटली ईश्वर की तरफ से। हर्मिट आया है तो देर सवेर फैसला ज़रूर आएगा, अच्छा फैसला आएगा। इस पर आप जो है बिल्कुल कंफर्म हो जाओ कि फैसला फेवर में आपके आएगा, ठीक है। तो वर्क ऑन योर कनेक्शन है कि अपने रिश्ते पर काम कीजिए।
वाह, ब्लॉसम खिलना है, इस रिश्ते को भी इसी कली की तरह फूलना है, फलना है, खिलना है, खुशबू बिखेरनी है, है ना, आ, कलर्स बिखेरने हैं। तो ब्लॉसम का मतलब ये होता है हमेशा कि अब समय है कि ये मुरझाया हुआ, ये सुस्त पड़ा हुआ, ये टुकड़ों में बटा हुआ जो रिश्ता है वो भी जो है कली से फूल बने, खुलकर, है ना, ये जो है अपनी खूबसूरती को बिखेरे। तो ब्लॉसम यहाँ पर डेफिनेटली ईश्वर चाह रहे हैं इस रिलेशनशिप का, पर इस ब्लॉसम को यानी कि इस खिलने के पीछे कुछ मेहनत करनी पड़ेगी, जो है वर्क ऑन your connection, यानी कि काम तो करना ही पड़ेगा। ठीक है गाइज, तो चलिए एक और मैसेज हम देख लेते हैं। गाइज यहाँ पर कुछ मैसेजेस हैं, यहाँ से मैं रैंडमली हैंड रिटन मैसेज एक, सिर्फ एक आपके पर्सन जो सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे इम्पोर्टेंट अगर कुछ आपको कहना चाह रहे हैं तो वो क्या होगा। मैं बस एक चुनूंगी यहाँ से, कोई भी एक, ठीक है। यहाँ पर है, क्या है, अच्छा एक शायरी है। ना सोचा था जिनके लिए हम मर मिटेंगे, ना सोचा था जिनके लिए हम मर मिटेंगे, एक दिन वही हमसे दूर हो जाएंगे। देखिए, सोचा, सोचिए आप, देखिए कि जिस इंसान के लिए मर मिटने का एक ख्वाहिश था, एक सपना था, इसने कभी ये नहीं सोचा था कि आज वही व्यक्ति फोर ऑफ सोर्ड्स, यानी कि वही व्यक्ति आज हमसे दूर हो जाएगा। ये तैयार भी था, पर कुछ ऐसा ऐसा बड़ा हुआ है ना इस व्यक्ति के साथ कि ये उसे निपटा नहीं पाया, वो उससे भाग नहीं पाया। तो चलिए सुनते हैं फिर से। न सोचा था जिनके लिए हम मर मिटेंगे, एक दिन वही हमसे दूर हो जाएंगे। जीने जीने की तमन्ना तो हम भी रखते थे, जीने की तमन्ना तो हम भी रखते थे, पर अब तेरे बिना कैसे जी पाएंगे। ये लीजिए, आ गया आपके पर्सन के द्वारा एक बहुत ही खूबसूरत दिल को छूने वाली एक, क्या शायरी कहूँ, ये तो इनके दिल का हाल है कि जीना तो ये भी आपके साथ चाहते थे, पर अब नहीं जानते कि कैसे आपके बिना जी पाएंगे, है ना। इस तरीके की हालत है आपसे दूर होकर इस व्यक्ति की। दिल खोलकर सब कुछ इन्होंने कह दिया है। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी आपकी रीडिंग। I hope आप कनेक्ट कर पाए हो। कोशिश ये कीजिए कि एक शेयर उन टूटे दिलों तक भी कर दीजिए जिनको हीलिंग की ज़रूरत है, जिनको राहत की ज़रूरत है, जो तड़प रहे हैं। कई लोगों तक हमारी रीडिंग पहुंच नहीं पाती क्योंकि हमारे जो फैमिली है वो लिमिटेड होती है, है ना। हर इंसान इतना सच्चा प्यार नहीं करता, तभी जो है ज़्यादा नहीं होते हमारे फैमिली मेम्बर्स का हिस्सा। लोग आजकल पैसों के पीछे, पावर के पीछे, अट्रैक्शन के पीछे, टाइम पास करने वाले रिलेशनशिप के पीछे भागते हैं। सच्चे प्यार करने वाले जो होते हैं ना, बस वही आते हैं TAROT READING देखने। ये बात कंफर्म है गाइज।
है ना? वरना तीन चार साल के अंदर मिलियंस में हो जाने चाहिए हमारी हमारी फैमिली, है कि नहीं? पर नहीं होती क्यों? क्योंकि सच्चा प्यार करने वाले लोगों की संख्या बहुत कम होती है। जो सच्चा प्यार करते हैं वही रीडिंग तक आते हैं, वरना नहीं, है ना? तो गाइज़ आपसे यही रिक्वेस्ट है कि एक शेयर कर दीजिए अगर आप कर सकते हो तो, वरना कोई बात नहीं। और इतना कहते हुए चलिए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।